भाईया निशुम, निशुम, हम तुम्हें उस कालिका के साथ जीद करने के लिए अकेले नहीं जाने देंगे, वो सुन्दरी कोशिकी के साथ ध्यानक और चमतकारी कालिका चमुंडा है, हम अपने अनेक गशूर वीरों को उसके प्रहरों के कारण खो चुके हैं, इसलिए हम तुम्हें यू तुम्हें अकेले नहीं जाने देंगे, हम भी तुम्हारे साथ चलेंगे तुर्ग विजयता, भैतेराज, शुम्ब निशुम्ब की चेष तुर्ग विजयता, भैतेराज, शुम्ब निशुम्ब की चेष तुक्विजेदा, बैते राज, शुम्ब निशुम्ब की, जेद, तुक्विजेदा, बैते राज, शुम्ब निशुम्ब की, जेद, जेद, तुक्विजेदा, बैते राज, शुम्ब निशुम्ब की, जेद, तुक्विजेदा, बैते राज, शुम्ब निशुम्ब की, जे के विमान रोका है कि ये शीव शंकर है देट गुरु शुक्र अचारे जिनके अराधना करते हैं भगवान शीव शंकर की जय हो शुम निशुम कोशी के पर विजय पाने का तुम्हारा अभ्यान तुम्हें सर्वनाश की हो ले जाएगा इसलिए तुम्हारा हित इसी में है कि तुम स्वर्ख पुनह देवताओं को सौप कर बता लोक लोट जाओ नहीं कदा अपी नहीं कोशी के अभिमान को भंग करके हम उसे स्वर्ख ले जाएंगे और वो स्वर्ख की सामरा की बनेगी ये सर्वथा संभव है शुम्ब निशुम गौरी पुत्री कोशी की शक्ति का अव्थार है और शक्ति असुरों का केवल विनाश ही करती है उनकी इच्छाओं का अनुसरल नहीं करती है अब भी समय है इस्तिती को समझ कर साब्धान हो जाओ और अपनी सुरक्षा के लिए पाताल लोक चले जाओ अन्यथा तुम्हार अब भी अशुम्भ शुव ने कहा कि वो दैथ्यों के शुव चिंतक है परन्त मुझे उनकी बातों पर विश्वास नहीं होता हमें उनके पहकावे में नहीं आना चाहिए और कोशिकी को सुर्ग सामरागी बनाने का अभियान पुरुन करना ही चाहिए स्वर्ग विजेता बैते राज शुम्भ निशुम्भ की चैष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् कैसी हो कोशिकी आप कितने क्रिपालू है जगत पिता मैं अपनी उत्पत्ती के समय से ही आपके दर्शन के लिए उत्सुक हूं आपने स्वयम प्रकट होकर मुझ पर अपार क्रिपा की है कोशिकी हमें उदेश्य वश प्रकट होना पड़ा है अब वो समय आ गया है जब तुम्हें अपने प्रकट होने का उदेश्य सार्थक करना है यही कहने हम आये हैं जगत नियंता भ्रह्मा जी ने जो वर्दान अभिमानी असुरो शुम्ब निशुम्ब को दिया था उसकी पूर्णा होती तुम्हारे हातों उनका वद करके पूर्ण होगी मैं इसके लिए तक पर हूँ देविश्वर तुम्हारी माता देवी पार्वतीन है तुम्हारी रक्षा एवं साहता के लिए कालीका चामुंडा और चंडिका का रूप धारण करके शुम्ब निशुम्ब के अनेक चमतकारी साहे कसोरू का संघार किया है किन्तु शुम्ब निशुम्ब का संघार तुम्हारे ही हातों होगा असुर तुम्हारे द्वार तक आप पहुंचे को अब तुम अपने कर्दव्वे का निर्वाह करो तुम्ब निशुम्ब के चलि का रूकी मैं थेराण धम्युम्ब निशुम्बकी चलि जर्ग विजयता, सक्ति नाङ की जयत्त जर्ग विछयता, अंति नाङ की जयत्त दॉर्ग विजेता, है तेराज, शुम्ब निशुम्ब की, खेड़! है सुंदरे में, है रूप करविता, है सौकन सुंदरी तुम्हारे सौंदरे के सम्मोहन में, हम तो ये भी भूल गए, कि हम यहां यूद्ध करने आये हैं इससे पूर विधाता ने, तुम जैसी सौंदरी पूर्ण सुंदरी तो की ही नहीं होगी अब भविश्य में भी क्या करेगा, सुरिष्टी का संपून सौंदरे तो तुम्हारी रचना में ही समाप्त हो गया तुम्हारी रचना करने के पश्चात, सौंदरी के नाम पर विधाता के पास अब शेश बचा ही क्या होगा तुम्हारा एक एक अंग, अर्थात अंग प्रत्यंग, विधाता ने यत्न और परिश्रम से रचा है तुम्हें बनाकर यदि विधाता अपनी रचना पर गर्व भी करें तो उसका गर्व कौन खंडित कर सकता है तुम यहां मेरे रूप का वर्णन करने आये हो अथ्वा मुझे युद्ध में पराजित करने पहले तुम्हारे रूप सुंदर से हुई पर आजे से तो भर ले फिर जुद्ध की जय पराजे पर विचार करेंगे ऐसी सरुस्रेश्थ सुंद्री से युद्ध करना कौन चाहेगा तुम्हारे भीतर, दो विरोधी गुण, एक साथ कैसे समागे सुन्दरी, सौंदर रहे, और युद की ततपरता, तुम जैसी कौम लांगी, सू मदुरा, लावन्य में युद करे, ना, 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 युद नहीं करोगे, तुम मुझे प्राप्ट कैसे करोगे? सुन्दरी, हमने तुम्हारे विशे में अब तक जितना सुना, वो बहुत ही कम था, सुनाने वालों के पास, सुनाने की गुण शेली, वानी और भाशा थी ही नहीं। सुन्दरी, तुम जैसी परम सुन्दरी से युद करना, अपने पोरुष का अपमान करना होगा, तुम्हें तो बिना युद किये, सुहम को हमें समर्पित कर देना चाहिए। हमारा सारा, बल, वैभाव, तुम्हारे चाड़ों में समर्पित है सुन्दरी, फिर युद की क्या अवशकता है। और मेरी प्रतिज्या का क्या होगा। प्रतिज्या? कैसी प्रतिज्या? तुम्हारे सेवकों ने तुम्हें पताया नहीं कि मैं प्रतिज्ञा कर चुके ही, कि मैं उसी पुरुष से विवाह करूँगी, जो युद्ध में मुझ पर विजय प्राप्त कर लेगा प्रतिज्या तुम्हारी प्रतिज्या सुन्दरी प्रतिज्या पोरुष से पोन बुरुषी क्या करते हैं तुम जैसी कौमलांगी सुन्दरी को प्रतिज्या करना शोबा नहीं देता कॉमलांगी तो ते क्या करें तो उसकी कॉमलता नश्ट हो जाती है दुष्टौ नश्ट तो तुम्हें होना है मुझसे य०्ध करो ऐनिता समाप्त कर दूगो अब तो हमें इस अम्मानीन को अपनी शक्ति का परिचाए दिन ही होगा वैसी समय से युद्ध में पराजित करके आपके चालों में समर्पित कर दूगा ऐसी भूल मत करना निशुम अन्यत है ये सुन्दरी तुम्हें पराप्त हो जाएगी जो इसे पराजित करेगा ये उसी की होगी किन्टू तुमने रत्वीज का आवान करने से पूर मुझसे कहा था कि कालिका के समाप्त होते ही कोशिकी मेरी हो जाएगी क्यों याद आया हां भई अशुम इसलिए इसे पराजित करके अपना बनाने के लिए मुझे ही इससे अञाओ क अबिए विप अखाओ कि डहें ब अबिएंग कि उुछ भाल गुछ झाल अबिएंग कि भाल उसार न उजाओ कि बढ़ शर्फ़ सर दक विंग यद खड़ सकते हैं यद ए कि आप बढ़ सकते हैं जए और मेजन ए थैंग कि आपाज कर तक पार कि अदिए जब बिए करगा तंदरी नहें लुजम नहीं इस संदरी पर हमारे अजिए अन्य कोई ब्राहर नहीं करेगा आग कि कि अार अड़र जार कि ऑेुड़ मैं का घार कि काप नच बाइस । भाईया शुम्भ मैं तुम्हें अंतिम बार सावधान करती हूँ यदि अपने सर्वनाश से बचना चाहते हो तो इसी समय अपने असुरों को साथ लेकर पाताल लोग चले जाओ नहीं सुंदरी नहीं अपने भाईया शुम्भ का प्रतिशोद लिये बिना और तुझ पर विजय पाए बिना अब लोड चाना संभाव कैसे होगा टॉजया झाहते होगा स्थिए अचिश जाओ अंपने सूच़ कि यह झाए नहीं पाइएएगा स्क्लिटTh हाह Stock झाहा झाहा году झाल हौप को घुट हॉक ढया वे अमर हूँ! कर दो कि अजय को भी आटाओ जो ऊच झाल कर दो